Hello everyone, welcome back to Saksham family. और इस वीडियो में बात करेंगे हम सक्षम प्रैक्टिस सेट 661 का कंप्यूटर रीजनिंग का सॉल्यूशन। साथ ही साथ में इसमें कांस्टेबल के भी कुछ रीजनिंग के जो क्वेश्चंस थे, जो आपका ऑफलाइन जो पेपर हुआ था या ऑनलाइन जो पेपर डाला हुआ है, उसके कुछ क्वेश्चन हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो जिसको कोई भी प्रॉब्लम हुई हो किसी भी क्वेश्चन में, तो आप इस वीडियो के थ्रू वो आपके डाउट जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमेशा मैं एक बात कहता हूँ कि भाई आपको कुछ ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप प्रैक्टिस सेट से जुड़े हुए हैं और आपके पास समय बहुत कम है, जिन लोगों की अच्छी तैयारी नहीं है, तो बस उन क्वेश्चंस को ज़्यादा फोकस करें जो आपको सॉल्यूशन में करवाए जाते हैं और साथ ही साथ में जो आपको क्वेश्चन पेपर में दिए जाते हैं, तो आपको उन्हीं क्वेश्चंस को ज़्यादा फोकस करना है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन था कि आधुनिक प्रिंटर की गति को किस चीज़ में हम उपयोग करते हैं उनका गति को मेजर करने के लिए, और इसका बहुत सारा आसान सा क्वेश्चन है, पृष्ठ प्रति मिनट हम इसको यूज़ करते हैं। पृष्ठ प्रति मिनट का पीपीएम से हम इसे लिख देते हैं, यानी इस टाइप से कुछ लिखेंगे हम इसे, पेज पर मिनट, ठीक है। तो इसमें कुछ ज़्यादा समझाने वाली चीज़ है नहीं। अगर आपके पास इंग्लिश में आए तो इंग्लिश में तो ये आपके पास लेटर से हो जाएगा, तो थोड़ा आपको समझना है, ठीक है। तो पीपीएम से हम इसे नोट करेंगे, जिसका मतलब होता है कि कितने पेज आप कितने मिनट में आप क्या कर पा रहे हैं, उसे आ, आ, स्पीड को मेजर कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पे बात करेंगे, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास पीसीबी का पूरा नाम क्या है। तो पीसीबी का पूरा नाम हमारे पास क्या हो जाता है, सिंपल सी बात है भैया, पीसीबी पहली बात इसका जो फुल फॉर्म है उसे बोला जाता है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, ठीक है। अब ये प्रिंटेड सर्किट बोर्ड क्या होता है, आप जैसे इस फिगर में देख पा रहे होंगे कि आपके पास कुछ इस टाइप से एक कुछ चीज़ है जिसे हम सिलिकॉन चिप भी कहते हैं, और इसके ऊपर कुछ जो आपके कंपोनेंट होते हैं वो माउंट होते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ कंपोनेंट माउंट किए गए हैं, ठीक है, जिसमें आपका रेजिस्टेंस हो सकता है, कैपेसिटेंस हो सकता है, ठीक है, मतलब जो भी आपके इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट होते हैं उनको माउंट किया होता है किसी एक चिप के ऊपर या किसी एक प्लेट के ऊपर, और उसी को हम कंप्लीटली बोला जाता है एक पीसीबी प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, यानी किसी सर्किट में प्रिंट की हुई चीज़ों को माउंट कर देना प्रिंटेड सर्किट बोर्ड कहलाता है, ठीक है। अब हमेशा मैं एक चीज़ और कहता हूँ कि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एग्जाम में क्वेश्चन सही करने के लिए आपको जो है चीज़ों को पढ़ा होना ज़रूरी है। अब ये देखो यहाँ पे पब्लिक करियर ब्यूरो का कोई मतलब नहीं बनता है, पंजाब कॉमर्शियल बैंक का कोई मतलब नहीं बनता है, बायोटेक्नोलॉजी का चलो बायो से भी यहाँ पे उतना मतलब नहीं बनता है, बायो का मतलब होता है जिसमें जीवन होता है, और यहाँ पे हम बेसिकली देखो केशर कोई मतलब नहीं है मतलब इस वर्ड का ना। तो यहाँ पे ये हो क्या रहा है, यहाँ पे कुछ भी चीज़ें आपको दे दी जा रही हैं, आपको थोड़ा ध्यान रखना है यार कि केशर का और बायो का इसमें कंप्यूटर में क्या मतलब यूज़ आ रहा है, या फिर ये बैंक वगैरह का हो गया, पब्लिक कैरियर ब्यूरो, क्या मतलब आ रहा है, क्योंकि आपका कंप्यूटर का एग्जाम है तो ऑब्वियसली बात है कि कुछ चीज़ें होंगी जो कंप्यूटर से रिलेटेड ही आपके पास होंगे, ठीक है। तो कुछ चीज़ें हैं जो थोड़ा सा आपको अपना दिमाग लगा के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि समी समेकित या इंटीग्रेटेड सर्किट हम जिसे कहते हैं वो कौन से कंप्यूटर की पीढ़ी में से है। कंप्यूटर की पीढ़ियां आपने पढ़ी होंगी, पहली पीढ़ी, दूसरी, तीसरी, चौथी। और पीढ़ी का मतलब बेसिकली क्या होता है कि आपके पास कोई भी कंप्यूटर है उसमें आपका एडवांसमेंट हुआ है। एडवांसमेंट का मतलब जैसे आपने पुराने ज़माने के फ़ोन देखे होंगे और अब के आप फ़ोन देख रहे हैं तो कैसे उनमें चेंजेस आया है, इसी टाइप से कंप्यूटर में भी चेंजेस आया है। और चेंज होने का मतलब क्या है कि किसी भी चीज़ को बेहतर बनाने की कोशिश करना। कंप्यूटर भी पहले किस टाइप के हुआ करते थे, जैसे हम बात करें जो हमारे पास पहली पीढ़ी थी, प्रथम पीढ़ी की जो कंप्यूटर थी उसमें हम वैक्यूम ट्यूब यूज़ किया करते थे। कभी कभार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है। वैक्यूम ट्यूब बेसिकली क्या होता है, कुछ इस टाइप से आपके पास ट्यूब्स होती हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे कुछ ट्यूब्स होती थी। और क्योंकि ये वैक्यूम ट्यूब्स हैं तो इसमें इनका जो साइज है वो बहुत बड़ा साइज है, और जहाँ पे साइज ज़्यादा होता है वहाँ पे एफिशिएंसी हमेशा कम हो जाती है। एफिशिएंसी का मतलब आपको आउटपुट इतने अच्छे से नहीं मिलने वाला है। तो यहाँ पे हम वैक्यूम ट्यूब को यूज़ करते थे पहली पीढ़ी में। इससे हमारे कंप्यूटर का साइज तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लेकिन उसकी जो एफिशिएंसी है, हीटिंग प्रॉब्लम है, वो थोड़ा कम हो जाती है। इसी टाइप से हम जब दूसरी पीढ़ी में आते हैं तो दूसरी पीढ़ी में हमने ट्रांजिस्टर यूज़ किए। इसको आपको ध्यान रखना है, कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ट्रांजिस्टर आप किस पीढ़ी में यूज़ किया, तो कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी में हमने ट्रांजिस्टर को यूज़ किया। और ट्रांजिस्टर का मतलब क्या होता है कि ट्रांजिस्टर का मतलब आपको सिंपली ये जो वैक्यूम ट्यूब है इसको रिप्लेस करेगा ट्रांजिस्टर, यानी आपकी सर्किटरी छोटी होगी, कंप्यूटर आपका थोड़ा छोटा हो जाएगा, और छोटे होने से क्या होता है, आपकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, हीटिंग प्रॉब्लम कम हो जाएगी। और इस टाइप से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं तीसरी पीढ़ी में, और इस तीसरी पीढ़ी में हमने जो यूज किया, तीसरी पीढ़ी में हमने किस चीज़ का यूज किया, चौथी पीढ़ी और पांचवी पीढ़ी, ठीक है। इस तीसरी पीढ़ी में हमने जो है आईसीज का यूज़ किया। ये हमें दिख रहा है ना, इंटीग्रेटेड सर्किट किस कंप्यूटर की पीढ़ी है, ये कुछ इस टाइप से हमारे पास ये आईसीज होती हैं। आपने देखा होगा, देखिए इसमें कुछ इनपुट वगैरह के लिए होता है, कुछ आउटपुट के लिए होता है, जो भी आपको बेसिकली चाहिए होता है उसके लिए कुछ हमारे पास ऐसे पिन ही होते हैं, इन्हीं को हम आईसीज बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जहाँ पे आप बहुत सारे ट्रांजिस्टर यूज़ करते थे वहाँ पे सिंपली आपने एक इस टाइप से एक चीज़ को यूज़ किया और इसके अंदर आपने उस चीज़ की सर्किटरी जो पहले बड़ी सर्किटरी थी उसको छोटा बना दिया। देखो यहाँ पे देख रहे होंगे आप वन टू थ्री फोर इस टाइप से। तो इनमें बेसिकली क्या होता है, इसमें बेसिकली डेटा को आना या मतलब मैं कहूँगा डेटा का ट्रांसमिशन होता है, आपका डेटा कमिंग वाली प्रोसेस होती है, आएगा डेटा जाएगा डेटा। तो बेसिकली ये सर्किटरी हम क्या यूज़ करते हैं, अपने कंप्यूटर्स के अंदर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ रखना है आपको। तीसरी पीढ़ी में हम आईसीज यूज़ करते हैं। चौथी पीढ़ी में एल आई सी यूज आता है, L I C large scale integrated circuit. ये वैसे एग्जाम में नहीं पूछा जाता है क्योंकि ये लगभग कॉमन सी चीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है तीसरी पीढ़ी वाला, इसलिए एग्जाम में भी दिया गया है। पांचवी पीढ़ी का आपको आएगा तो इसमें आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करना है, ठीक है, कि पांचवी पीढ़ी में हम क्या कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का यूज कर रहे हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का मतलब कि भाई हम कंप्यूटर को कुछ इस टाइप से बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि कंप्यूटर एक ह्यूमन के जैसा सोच पाए। हालाँकि इतना अभी पॉसिबल नहीं हो पाया, लेकिन हम उसी के ऊपर काम कर रहे हैं। जैसे रोबोट्स होते हैं कुछ इसी टाइप से हम रोबोट से क्या करवाते हैं कि वो हमारा रोबोट हर कोई काम करे, वो एक कंप्यूटर ही तो है। तो हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी कुछ इस टाइप से कहते हैं कि यार हमारा जो कंप्यूटर हो वो थोड़ा स्मार्ट हो, वो ह्यूमन की तरह सोच पाए। हालाँकि इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन 2050 तक काफ़ी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम ध्यान देंगे यहाँ पे, तो आपके पास था कि कंप्यूटर के सिस्टम जिसे किसी भी भंडारण की यंत्र की आवश्यकता नहीं होती है, यानी इसका मतलब ये होता है कि देखिए कंप्यूटर जैसे एनालॉग कंप्यूटर हमारे पास है इसका आंसर, तो ये एक ऐसा कंप्यूटर होता है जिसमें स्टोरेज की हमें ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। स्टोरेज का मतलब इसका काम बेसिकली क्या होता है, जो हमारे पास भौतिक राशियाँ होती हैं, ठीक है, भौतिक राशियाँ बोले तो जो हमारे पास फिजिकल क्वांटिटीज़ होती हैं, और फिजिकल क्वांटिटीज़ बोले तो जिसमें आपका ताप टेम्परेचर आ जाता है, आपका दाब आ जाता है, प्रेशर आ जाता है, स्पीड वगैरह आ जाती है। यानी जब आपको ये चीज़ें मेजर करनी होती हैं तो उसके लिए आप जो है एनालॉग कंप्यूटर को यूज़ करते हैं। जैसे अगर मैं सिंपल एग्जांपल दूं इसका, थर्मामीटर। थर्मामीटर बोलेगा यार ये तो मेरे पास कंप्यूटर है ही नहीं थर्मामीटर, लेकिन थर्मामीटर हमारा एक एनालॉग कंप्यूटर ही है। थर्मामीटर जिससे आप जो है अपना फीवर चेक करते हैं, किसी भी व्यक्ति का जो है टेम्परेचर चेक करते हैं। उसमें क्या होता है, आप गए डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने आपके कहीं पे भी आपके जो है टेम्परेचर को चेक करने के लिए थर्मामीटर आपको दिया, आपने थर्मामीटर को से अपना टेम्परेचर चेक करोगे तो ऐसा तो है नहीं कि वो उसी में रिकॉर्ड हो जाए, उसी थर्मामीटर को किसी दूसरे व्यक्ति के शरीर पे भी लगा देंगे, या फिर कभी ऐसा होता था बचपन में कि मुंह के नीचे डाल देते थे, है ना, टंग के नीचे ऐसा लगा देते थे उसे थर्मामीटर को, जिससे आपका जो बॉडी का टेम्परेचर है वो रिकॉर्ड होता था। तो ऐसा तो है नहीं कि वो परमानेंटली उसमें सेव हो जाए, ऐसा नहीं होता है। तो थर्मामीटर जैसे इसमें आपका जो एक डेटा है वो सेव नहीं होता है। इसी टाइप से आपने देखा होगा जैसे आपके पास स्पीडोमीटर वगैरह जो होते हैं, स्पीडोमीटर जिसमें जैसे आपने देखा है इस टाइप से गाड़ी में, या ऑडोमीटर आप उसे बोलो, ऑडोमीटर में तो हम चेक करते हैं आपका डिस्टेंस को कि बेसिकली आपकी गाड़ी कितना किलोमीटर चली है, लेकिन स्पीडोमीटर में क्या होता है कि ऐसी स्पीड होती है, होती कि नहीं होती, एक थर्टी होगा, फोर्टी होगा, और उससे ऐसे सुई दिखाई देगा कि आप इस समय थर्टी किलोमीटर पर आवर से चल रहे हो, फोर्टी किलोमीटर पर आवर से चल रहे हो। तो ये सब आपका एक एनालॉग कंप्यूटर का ही एक पार्ट होता है। इसी टाइप से आपने जैसे चलिए इसमें और भी एग्जांपल आते हैं पर ज़्यादा मैं कंफ्यूजन में नहीं डालूंगा, बस ध्यान रखिएगा। देखिए जैसे प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, तो ये आपके सेव नहीं होते हैं, ठीक है, रिकॉर्ड नहीं होते हैं, इनको स्टोर नहीं कर सकते, तो ये सारा एनालॉग होता है। डिजिटल में आपने जितने भी हमारे लैपटॉप होते हैं, देखो लैपटॉप में आप डेटा को सेव कर सकते हैं, यानी चीज़ें रह जाती हैं। इसी टाइप से आपके पास डेस्कटॉप हो जाता है, ठीक, ये सारे आपके किस चीज़ में डिजिटल में आ जाता है। इसी टाइप से आपके पास वॉचेज जो होती हैं, वॉचेज घड़ियाँ, जिसमें आपके दो बज के पंद्रह मिनट इस टाइप से जहाँ पे आपको दिखाई देता है, तो ये सारा क्या है, ये आपका डिजिटल ही है, तो हम उसे डिजिटल कंप्यूटर कह सकते हैं। हाइब्रिड जो होता है वो एनालॉग और डिजिटल का कॉम्बिनेशन ही होता है, बाकी इतना तो कोई एग्जाम में ज़्यादा आता नहीं है। एनालॉग इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे इसमें स्टोरेज की जरूरत नहीं होती। ये बेसिकली कंटिन्यूस डेटा को आपको देगा, रियल टाइम में देगा, जो है बस उसी को शो करेगा, उसके बाद उसमें जो है स्टोर नहीं होने वाला है। चलिए अब यहाँ पे कुछ ये क्वेश्चंस हैं, और देखिए हमेशा मैं कहता हूँ कि reasoning is all about your practice, कि भाई जितनी आपकी प्रैक्टिस होगी रीजनिंग के क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हैं। और ऐसे क्वेश्चन जहाँ पे इस टाइप से सीरीज वगैरह कुछ बन रही हो तो इनको भी आपको इसी टाइप से सॉल्व करना है। अगर इसमें ध्यान देंगे आप तो इसमें कुछ बन रहा था, देखो 40 और 16 के बीच में यहाँ पे 16 का डिफरेंस, 40 और 27 के बीच में आपके यहाँ पे 13 आ रहा था, फिर यहाँ पे आपके पास 10 आ रहा था, फिर यहाँ पे आपके पास कितना आ रहा था, आ, 7 आ रहा था। अब यहाँ पे बेसिकली कितना आएगा, ये 6 आएगा।
ठीक है, क्योंकि छः और चार दस होगा, चार में आप प्लस तीन ऐड कर रहे हैं, सात में प्लस तीन ऐड हो रहा है, दस में प्लस तीन ऐड हो रहा है। तो बेसिकली इस टाइप की सीरीज़ यहाँ पे बन रही थी। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने ये सीरीज़ को देखा होगा कि कैसे आपको सॉल्व करना है। अब देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन से आपको ये समझ में आना चाहिए। देखिए आपको सिंपली करना क्या है ना, सीरीज के जितने भी क्वेश्चन करवाए हैं आपके हर एक प्रैक्टिस सेट में एक सीरीज का क्वेश्चन रहा होगा, उसको अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए और उसमें चेक कीजिए कि यार मेरे पास जब ये सीरीज का क्वेश्चन आया इसके पीछे मेरा जो एक मेथड है वो क्या मेथड यूज़ हो रहा है। क्योंकि जैसे आप सीरीज के बहुत सारे क्वेश्चन कर लेंगे तो आपको दिख जाएगा यार कि मैंने 50 क्वेश्चन सीरीज के कर लिए, तो 50 टाइप के मेथड आपके दिमाग में कहीं ना कहीं होंगे और एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन आएगा तो आप घुमा फिरा के क्वेश्चन को भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 92 क्वेश्चन है, उत्कर्ष की आयु अपने पुत्र विमर्श से छह गुनी है और चार वर्ष बाद उसकी उस उम्र विमर्श से चार गुनी होगी। अब इस टाइप के क्वेश्चन मैंने हमेशा आपसे एक बात कही है कि अगर आपको मैथ्स आती है तो मैथ्स से ये आसान से चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन अगर मैथ्स नहीं आती है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जिन्हें मैथ्स नहीं थी, वो लोग क्या करें, इनसे ही सॉल्व करने की कोशिश करें जो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन क्या दिए हुए हैं अगर आप ध्यान देंगे, देखो सिंपल सी बात है, इसने क्या बोला है, इन दोनों की वर्तमान आयु क्या होगी। अगर मैं मान लूं कि यार उत्कर्ष की आयु, अगर मैं मान लूं कि यार उनकी वर्तमान आयु 24 हो, लेट से ये उत्कर्ष की आयु है, ये उसके पुत्र की आयु है, ठीक है, 24 और 4। अब क्या करना है अपने को, ये क्वेश्चन में जो चीजें बोली गई हैं सेम वैसे चलना है। जैसे मैंने कहा कि उत्कर्ष की आयु अपने पुत्र विमर्श से 6 गुनी है, तो कौन 6 गुना है, उत्कर्ष जो है पुत्र से 6 गुना। अगर आप ध्यान देंगे 4 का 6 गुना 24 होता है या नहीं होता है, ये बात बिल्कुल सही है। 4 का 6 गुना क्या होता है, 24 होता है, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, चार छह के चौबीस। इसी टाइप से आप ध्यान देंगे, देखो यहाँ पे पांच चौकू बीस होता है, होता है कि नहीं होता है? ओके, छह गुना बोला है ना, हाँ ठीक है, तो मतलब हम यहाँ पे भी छह गुना करेंगे, तो पांच छक्के तीस, ये भी छह गुना है, छह छक्के छत्तीस, ये भी छह गुना है, दस छक्के साठ, ये भी छह गुना है। तो पहला स्टेटमेंट तो सबके लिए सही बैठ रहा है, पहला स्टेटमेंट सबके लिए सही बैठ रहा है कि अगर आप वर्तमान आयु कुछ भी लोगे यहाँ पे, तो पहला स्टेटमेंट जो है कि छह गुना हो जाएगा, तो ये छह गुना हो रहा है अपने पुत्र की आयु को हर किसी में। लेकिन अगर आप दूसरा देखेंगे कि चार वर्ष के बाद उसकी उम्र विमर्श से चार गुनी हो जाएगी। अब मुझे बताओ यार, अगर हमने पहले वाला स्टेटमेंट कंसिडर करें, अगर कोई व्यक्ति चौबीस साल का वर्तमान में हो और पुत्र चार साल का हो, और अगर आप ध्यान दोगे कि चार वर्ष बाद, तो चार वर्ष बाद ये चौबीस साल वाले व्यक्ति कितने का हो जाएगा, ये अट्ठाईस साल का हो जाएगा, और जो चार साल वाला पुत्र है वो आठ साल का हो जाएगा चार साल बाद। अब इसने ये क्या बोला है कि चार गुनी हो जाएगी चार वर्ष बाद, ठीक है, तो क्या ये चार गुना हो रहा है? अगर आप ध्यान देंगे कि इसका अगर चार गुना करोगे पुत्र की आयु का, आठ चक्कू बत्तीस, बत्तीस होता है, यानी ये तो बत्तीस तो आ ही नहीं रहा है, इसका मतलब यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है आपका गलत है। क्लियर? तो ऐसे आपको जो है इन्हें चेक करना है। तो अब आपको ये चेक करना पड़ेगा यार इसमें मेरा कौन सा आंसर सही होगा। अगर देखो मैं अगर ये थर्ड वाले को कंसिडर करूं कि यार अगर उसकी जो उम्र हो पिता की वो थर्टी सिक्स हो और बेटे की सिक्स ईयर हो, चार साल बाद इसकी उम्र हो जाएगी आपकी चालीस साल, चार साल बाद इसकी उम्र हो जाएगी दस साल, और दस का अगर आप चार गुना करो तो चालीस आ रहा है। इसका मतलब आपके पास जो आंसर होगा थर्ड वाला इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो चार वर्ष बाद बोला इसने, चार वर्ष बाद उसकी उम्र विमर्श से चार गुनी होगी। तो मैंने देखा है चार वर्ष बाद उसे लेके जाओ, चार वर्ष बाद हमने देखा पुत्र की आयु कितनी हो जाएगी, ये पिता की चालीस हो रही है, पुत्र की दस हो रही है, इसका चार वर्ष बाद यानी चार गुना इसका चालीस आ रहा है, तो इसका आंसर बहुत आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। चलिए अब हम बढ़ेंगे 93 क्वेश्चंस की तरफ। अब इस क्वेश्चन में देखिए, अब इसमें विषम आपको चेक करना था, और विषम कभी भी आप चेक करें तो इन्हीं में थोड़ा रिलेशन आपको देखना है, और अगर आप इसमें रिलेशन देखेंगे तो देखिए Y और Z, ठीक है, Q और R बन रहा है क्यू आर, और देखो यहाँ पे B और A बन रहा है, यानी गड़बड़ हो गया। देखो यहाँ पे बन रहा है U V, Y Z Q R U V, लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे ये बी ए यानी ये थोड़ा चेंज हो रहा है, इसका मतलब यही यहाँ पे क्या है, ये आपके पास विषम हो जाएगा, यानी आपका आंसर ये होना है। क्यों? क्योंकि देखो अब आप इसमें चेक करोगे ना दूसरे बारे को, तो क्या होता है, एल और एम होता है, डी और ई होता है, और एच और आई होता है, लेकिन यहाँ पे ओ और एन है, ठीक है। तो ये सबसे अलग ये सीरीज बन रही है, ठीक है। तो आपको बस ये चीजें थोड़ा इनमें रिलेशन फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है। अब ये क्वेश्चन अगर आप ध्यान देंगे तो इसमें क्या है, देखिए अगर आप देखो यहाँ पे, अब देखो इसमें हमेशा दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। दो चीजें क्या ध्यान रखनी है, देखो पहले तो आपको जब भी ऐसे कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन मिले तो आपको एक तो नंबरिंग ध्यान रखनी है यार, ए फर्स्ट पे आता है नंबर पे, बी आपका सेकंड नंबर पे आता है, एक तो इस टाइप से आपको चलना है। लेकिन जब आप ऐसे लिखोगे ना तो आप ध्यान दोगे यार कि इनका डी के साथ कोई रिलेशन नहीं बन रहा है, इसके साथ इनका कोई कनेक्शन नहीं बनता है, क्योंकि कभी भी आप नंबरिंग करते हो तो नंबरिंग में आपका क्या होगा कि कहीं आगे जा रहा होगा, कहीं पीछे जा रहा होगा, कि प्लस टू कर दो, प्लस फाइव कर दो, या माइनस कुछ आप करते हैं। लेकिन अगर आप देखोगे ना नंबर से, ये कभी नहीं आएगा ऐसा। इसका मतलब इसमें कुछ और चीज़ें चल रही हैं, और और चीज़ें क्या चल रही हैं, ये ऐसा क्वेश्चन मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। और चीज़ें कुछ ये चल रही हैं, अगर आप इसमें ध्यान दोगे कि भाई यहाँ पे देखो आप कि इसमें ये ए है, ये बी है, ठीक है, और देखो यहाँ पे ये डब्ल्यू है, ये एक्स है, यानी देखो यहाँ पे C D Y Z, C D Y Z, क्या यहाँ पे, और यहाँ पे फिर ए बी है। यानी सबसे पहले हमें क्या देखना है, देखो इन दोनों के बीच में रिलेशन बन गया सी डी वाई जेड, और फिर क्या है, फिर आपका पॉजिटिव वर्ल्ड है, यानी सुलटे तरफ से, जैसे ए बी हो गया, फिर यहाँ पे डब्ल्यू एक्स हो गया। यानी हमें कुछ ऐसा देखना पड़ेगा जो स्टार्टिंग के दो हैं, ये जो डी सी है यहाँ पे भी क्या होना चाहिए, ये इस टाइप से देखना, जैसे हमें जी एच, तो इसी टाइप से हमें देखना पड़ेगा क्या ई डी हो रहा है, जी नहीं, क्या वी यू होता है, जी नहीं, ये यू वी होता है, एक्स डब्ल्यू भी नहीं होता, मतलब ये भी गलत। इसका मतलब ये वाला थर्ड वाला आंसर मेरे पास सही हो जाएगा। उसके बाद मेरे पास ए बी था, यहाँ पे भी डब्ल्यू एक्स था, इसका मतलब ये एस टी भी बन रहा है, इसका मतलब आपके पास थर्ड वाला आंसर जो है सही हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे जो है आपको क्वेश्चनों को देखना होता है और ऐसे ही आपको चीज़ें चलानी है। ये क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन था, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये ऑलरेडी किसी, ये जो क्वेश्चन है वो बैंक पीओ का क्वेश्चन है, ठीक है, इसलिए ये बहुत मतलब इतना ईजीली बहुत सारे लोगों ने इसे गलत भी किया होगा और शायद हुआ भी नहीं होगा। तो यहाँ पे इसमें क्या बनना था, देखो इसमें ये सीरीज बन रही थी कुछ फाइव प्लस ज़ीरो का स्क्वायर, और फाइव प्लस ज़ीरो का स्क्वायर आपको पता है ये फाइव ही आएगा, क्योंकि ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो होता है, फाइव प्लस ज़ीरो फाइव आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना था, फाइव, और अगर आप ध्यान दोगे यहाँ पे फोर्टी वन माइनस फाइव, यहाँ पे आपके पास आएगा थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स किसका स्क्वायर होता है, वो छः का स्क्वायर होता है, यानी आपको यहाँ पे करना था सिक्स का स्क्वायर, और ये कितना आ जाएगा आपके पास फोर्टी वन, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, देखो फाइव ऐसे लिखो यहाँ पे, प्लस अब देखो सिक्स मल्टीप्लाई टू आपको करना है, सिक्स मल्टीप्लाई टू ट्वेल्व हो जाता है, और ट्वेल्व का स्क्वायर आपको यहाँ पे करना है, और आप ध्यान देंगे कि आपके पास कितना आ रहा है, वन फोर्टी नाइन आ जाएगा इसका आंसर। फिर उसके बाद फाइव आप ऐसे लिखेंगे, और यहाँ पे आपके पास क्या लिखेंगे, देखो अभी आपने सिक्स टू जा ट्वेल्व किया था, अब आप सिक्स थ्री जा एटीन करोगे तो यहाँ पे आपके पास कितना आ जाएगा, एटीन का स्क्वायर, ठीक है। और एटीन का स्क्वायर जब आपके पास आएगा तो आप देखोगे कि आपके पास जो आंसर आ रहा है यहाँ पे थ्री ट्वेंटी नाइन आ रहा है। बात क्लियर हो रही है, उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ पे ये बात क्लियर हो रही होगी। और लास्ट में आप क्या करेंगे, five plus eight, six multiply three, six three eighteen, और उसके बाद ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का आपको स्क्वायर करना है, और आपको उसके बाद यहाँ पे जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा फाइव एटी वन। तो इस टाइप से आपके पास ये वाला answer five eighty one is the right answer. तो इस टाइप से जो है आपको इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अभी आपके पास क्वेश्चन है, तीन दोस्त हैं, मनोज, ऋतिक, मोहन, औसत आयु 25 वर्ष है। देखिए अब आपको ट्रिक आती है तो वेल एंड डन है। कभी भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन मिले तो आपको तीन चीजें फॉलो करनी है। एक चीज पहली बात आपको ये कि इनकी उम्र मान लो। हमें क्या करना था, हमें मोहन की एज चाहिए थी। मैंने क्या कहा कि भाई जो मनोज है वो एक्स साल का हो जाए, ठीक है। मैंने क्या कहा यहाँ पे, जो मनोज है आपका वो यहाँ पे एक्स वर्ष का हो जाए। मनोज भाई एक्स साल का हो गया, ऋतिक को मैंने वाई साल का मान लिया और मोहन को मैंने जेड साल का मान लिया, ठीक है। इनकी कुछ एज होगी, सीधी सी बात है, इनकी कुछ एज होगी, और जो इनकी एज होगी आपको पता है एवरेज कभी भी निकालते हैं तो सबको सम करते हैं और जितने भी आपके पास नंबर्स होते हैं उतना डिवाइड करते हैं। यानी यहाँ पे तीन लोगों की आयु थी और लोग कितने हैं तीन, तो इसलिए मुझे यहाँ पे डिवाइड तीन करना पड़ेगा और यही इसका एवरेज हो जाता है। लेट से मैंने कहा यार एक की उम्र दस साल रही हो, एक की उम्र बीस साल रही हो और एक की उम्र तीस साल रही हो, और मुझे इसका एवरेज निकालना है, इसका मतलब मुझे कुछ ये करना पड़ेगा दस प्लस बीस प्लस तीस बटे तीन लोग हैं तो डिवाइड बाई तीन करना पड़ेगा और आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा कुछ इस टाइप से। तो ऐसे एवरेज को फाइंड आउट करते हैं। अब यहाँ पे क्योंकि मुझे दिया हुआ है कि जो इनकी औसत आयु पच्चीस वर्ष है, इसका मतलब इन तीनों का सम डिवाइड बाई थ्री ये आ रहा होगा ट्वेंटी फाइव। अब अपने को नहीं पता है कि एक्स वाई जेड की वैल्यू आ कितनी रही है, लेकिन ये ट्वेंटी फाइव है। फिर इसने कहा मनोज और ऋतिक की जो औसत आयु है वो ट्वेंटी वन, ट्वेंटी एट है। अब मनोज और ऋतिक, ऋतिक को हमने क्या माना है, हमने माना यार मनोज एक्स था और ये वाई इसका एज था, इसको डिवाइड बाई टू करो, यहाँ पे आपके पास इन दोनों की औसत आयु कितनी है अट्ठाईस साल, ठीक है, मतलब सेम ऐसे ही। अब मैंने कहा ten plus twenty divide by two और ये जो इसका आंसर आएगा वो यहाँ पे आएगा। तो इनकी औसत बेसिकली ऐसे निकाला जाता है।
तो अब करना क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। अब देखो छोटी मोटी चीजें हैं जो आपको आनी चाहिए। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये थ्री यहाँ पे इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी ये कुछ ऐसे आ जाएगा। देखो ये आ जाएगा x plus y plus z equals to seventy five, तो मतलब इनका एवरेज कुछ ये आएगा। और यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो इसका जो वैल्यू आएगी x plus y equals to fifty six आ जाएगा, ठीक है। अब आप एक चीज देखोगे x plus y, x plus y का जो इसकी एज होगी ना किसी व्यक्ति की, उसकी किसकी मानी है हमने, मनोज की। मनोज और ऋतिक की जो एज है उसको मिला के आपके आ रहा है 56, ठीक। तो या मैं यहाँ पे ये लिख सकता हूं कि जो 56 होगा ये x प्लस वाई की वैल्यू यहाँ पे 56 हो जाएगी, और यहाँ पे जो 56 है ये यहाँ आ जाएगा माइनस में, यानी z की वैल्यू आपके पास पिचहत्तर माइनस सोलह हो जाएगा और आपके पास यहाँ पे जो आंसर आ जाएगा 19 आ जाएगा। क्लियर है? तो मेरे पास क्योंकि मुझे मोहन की आयु चाहिए थी और मोहन की आयु को मैंने माना था कि जेड है, हालांकि इसका एक और दूसरा मेथड है, लेकिन मैं अभी भी कहता हूँ कि एवरेज वाले क्वेश्चन यूके ट्रिपल एस सी या ukpsc का तो अभी चलो हमने देखा भी नहीं है कि क्वेश्चन पेपर कैसे आएगा, लेकिन ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं। बहुत सारे लोगों ने कहा कि इसको डालना चाहिए तो इसे डाल दिया है, लेकिन इसको प्रॉपर तरीके से आपको मेथड पता होना चाहिए, अदरवाइज बिना उसके ये क्वेश्चन नहीं होते हैं। चलिए बात करते हैं हम एक और नए क्वेश्चन के बारे में। अब यहाँ पे कभी भी इस टाइप के क्वेश्चन आपको मिले कि छोटी से छोटी संख्या निकालिए, भाग देने पर तीन शेष बचे, तो हमेशा ऐसी कंडीशन में इनका आपको निकालना है एलसीएम। एलसीएम बोले तो इन तीनों का एलसीएम कैसे निकलेगा, 75, 80, 135। देखो आपके पास दो चीजें हैं, दो मेथड आपके पास है। दो मेथड क्या है, देखिए पहला मेथड तो आपको पास ये है भाई कि हमें तीन से इसे चाहिए ना, मतलब तीन रिमाइंडर चाहिए। या तो आप 75 से इसे डिवाइड करो, ठीक है, और चेक करो क्या तीन रिमाइंडर आ रहा है या नहीं आ रहा है। फिर इसी टाइप से 80 से इसे डिवाइड करो, फिर चेक करो क्या तीन रिमाइंडर आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो जब आप ऐसे करोगे ना तो आपको बहुत टाइम कंज्यूमिंग होगा, हालांकि आंसर आ जाएगा लेकिन बहुत टाइम कंज्यूमिंग होगा, आपको खुद पता नहीं चलेगा यार कि मैं क्या कर रहा हूँ, या आंसर गलत होने की प्रॉबिलिटी बढ़ जाएगी, और हाँ आपका क्वेश्चन पेपर छूटने की तो और भी प्रॉबिलिटी बन जाती है। इसलिए हमेशा क्वेश्चन को आपको क्या करना है, इसका एलसीएम लेना है। एलसीएम लेना सभी को आता होगा, यहाँ फाइव से डिवाइड कीजिएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा एट्टी, पाँच दूनी दस, फाइव टू जा टेन हो जाएगा, फाइव सेवन जा हो जाएगा आपके पास थर्टी फाइव, ठीक है। अगेन फाइव से हम इसे डिवाइड कर सकते हैं, ये थर्टीन आ रहा है, नहीं, यहाँ पे आएगा आपके पास, ये आएगा आपके पास फाइव वन जा फाइव और आपके पास फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ये कुछ ऐसे आ रहा होगा। अब फाइव थ्री जा फिफ्टीन, आपके पास यहाँ पे सिक्सटीन था, ये सिक्सटीन आपके पास ऐसे रहेगा, और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव नहीं आ रहा ना, ये आ रहा है आपके पास ट्वेंटी सेवन, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन आएगा और यहाँ पे फिर ये डिवाइड नहीं होगा, ये आपके पास ट्वेंटी सेवन ऐसे ही आने वाला है, क्लियर। फिर आप थ्री से कर सकते हैं, थ्री वन जा थ्री, यहाँ पे सिक्सटीन का सिक्सटीन आ जाएगा और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन आ जाएगा।
अब आपको क्या करना है, सिंपली इन सभी को मल्टीप्लाई करना है, इसे, इसे, यहाँ पे इसे, इसे और इसे आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है। जब आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आप ध्यान देंगे कि आपके पास जो आंसर आएगा वो ये आ रहा होगा 10800, ठीक है। आंसर आपके पास ये आएगा इन सभी को मल्टीप्लाई करने के बाद। और कभी भी आपको बोला जाए कि कितना शेष बचेगा, जितना इनका एलसीएम आएगा उसमें आपको उतना ऐड कर देना है, यानी 10800 आपके पास आंसर आ रहा है तो इसमें आप तीन ऐड करेंगे और तीन ऐड करने के बाद आपको जो आंसर मिलेगा 10803 आंसर मिलेगा। और 10803 ही वो नंबर होगा कि जब आप उसे डिवाइड करोगे इन नंबरों से तो हमेशा आपके पास तीन शेष बचेगा, ठीक। और अगर हाँ ये है कि अगर आपको चार शेष बचाना हो तो फिर एलसीएम ही आप लोगे और एलसीएम लेने के बाद उन सभी को मल्टीप्लाई करने के बाद उसमें फोर को ऐड करना है, बस दैट्स इट. इतना जो काम है ये आपको करना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे एक और नए क्वेश्चन के बारे में, 98 क्वेश्चन। अब देखिए 98 क्वेश्चन के बारे में मैंने आपको हमेशा बताया, जब जब आपको ऐसे क्वेश्चन मिले तो आपको पहले तो ये चेक करना है यार इनका सम, यहाँ से सम चेक करो क्या सम बराबर आ रहे हैं, अभी आप चेक करोगे सम बराबर नहीं आएगा। फिर यहाँ का देखो सम, क्या सम आ रहा है, देखोगे आप सम नहीं आ रहा। फिर कुछ ये चेक करो, इनका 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 सम बना के ये आ रहा है, आप देखोगे नहीं आ रहा है, है ना। तो ये आपके पास लॉजिकली मेथड है जो आपको सबसे पहले चेक करना है। कभी भी आपके पास अगर ये छोटे आपके पास नंबर हो ऐसे बॉक्सेस में, तो आपको क्या करना है, सिंपली एडिशन या सब्ट्रैक्शन, ठीक है, एडिशन या सब्ट्रैक्शन, आपको यही चीजें फॉलो करनी। अगर नंबर आपके पास बहुत बड़े हैं तो फिर आपको क्या करना है यहाँ पे, फिर आपको यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन की तरफ जाना पड़ेगा। बस ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब आपको यहाँ पे लॉजिकली ये बिठाना है या लॉजिकली क्या बैठ रहा है, तो अगर आप ध्यान देंगे कि नाइन माइनस अगर आप सात करोगे तो नौ माइनस सात आपके पास कितना आता है यहाँ पे, इसको ऐड करो, नाइन प्लस सेवन करो, नाइन प्लस सेवन आप करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, सिक्सटीन, सिक्सटीन आएगा। और इस सिक्सटीन से ये बीच वाला माइनस करना फाइव को, नाइन प्लस सेवन फिफ्टीन, और फिफ्टीन से फाइव माइनस करोगे तो आपको मिलेगा इलेवन, ठीक है। ये फिफ्टीन माइनस, ठीक है ना, सिक्सटीन माइनस फाइव इलेवन मिल गया। इसी टाइप से आपको क्या करना है, यहाँ पे सिक्स प्लस फोर कितना हो जाएगा आपके पास, इसको ऐड करना है, सिक्स प्लस फोर होने के बाद आपके पास टेन आ जाएगा, और टेन से एट को आपको माइनस करना है, आपको दो मिलेगा। कुछ आपको यहाँ पे ऐसा ही करना पड़ेगा कि एट से मैं यहाँ पे कितना ऐड करूं, एट में यहाँ पे मैं कितना ऐड करूं और उससे फोर को माइनस करूं तो आपका सेवन आएगा। और आप ध्यान दोगे कि अगर आप एट में थ्री अगर यहाँ पे ऐड करोगे, एट में अगर थ्री ऐड करोगे तो आपके पास इलेवन आएगा, और इलेवन से फोर माइनस करोगे तो आपके पास ये वाला नंबर आता है सेवन, ठीक है। तो ये मेथड जो है आपने एक नया मेथड सीखा है। अब कभी भी क्वेश्चन आएगा तो देखो क्वेश्चन यही करने की कोशिश करना है। कभी क्या होता है इन दोनों को ऐड करना पड़ता है और इन जो आंसर आया उसके साथ इसे ऐड करना पड़ता है, आपको ये मिलता है। फिर कभी क्या होता है, देखो कभी आपके पास क्या होता है, इन दोनों का नेगेटिव करने वाला, यानी इन दोनों का आप क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट करोगे एक दूसरे को और उसको आप सेवन के साथ ऐड करोगे तो कभी आपके पास ये भी मिलता है। तो देखो मैंने आपको यहाँ पे चार चीजें बता दी हैं, ये चार लॉजिक जो है आपके दिमाग में होने चाहिए कि हाँ ऐसा भी कुछ हो सकता है।
अब ये क्वेश्चन देखिएगा, अब आपको ये दे रखा था यहाँ पे ये इम्पॉसिबल, और इम्पॉसिबल से क्या नहीं बनाया जा सकता। और सिंपल सी बात है, इसमें आप अगर आप ध्यान दोगे ये वाला इसमें नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि इसमें वी कहीं भी नहीं है। देखो इसमें क्या वी है? नहीं है। इसका मतलब जिसमें वी आया आप ये वाला नहीं, ये वाला नहीं बना सकते, बाकी ये सब बनेंगे, क्योंकि जितने लेटर्स इसमें हैं उतने ही लेटर्स इसमें हैं। जितने का मतलब जो लेटर्स इसमें आपको मिलेंगे वो सारे लेटर्स आपको इसमें भी मिलेगा, इसमें मिलेगा, इसमें मिलेगा। लेकिन इसमें हम वी से ही देख पा रहे हैं कि वी इसमें नहीं था, तो इसका मतलब इसमें भी वो आंसर नहीं आएगा। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है, और देखिए ऐसे क्वेश्चन में बहुत आसानी से करना है। हमें सबसे पहले लेना है ये उत्तर दिशा। हमें क्या निकालना है? हमें केवल दिशा निकालना है, तो मुझे 5 किलोमीटर 10 किलोमीटर से कोई मतलब नहीं है। अपना देखा उत्तर दिशा, उत्तर से दाएँ मुड़ी, ठीक है, फिर वह बाएँ मुड़ी, इस दाएँ से बाएँ कैंसिल हो गया, फिर 5 किलोमीटर चले और अंत में वह फिर बाएँ मुड़ी, यानी उत्तर है और उत्तर से आपको जाना है लेफ्ट, और उत्तर से जब आप लेफ्ट जाओगे आपके पास क्या आ जाएगा? पश्चिम। तो इसका मतलब आपके पास पश्चिम यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं उनको मैं बता दूँ कि इस टाइप के क्वेश्चन जो है मैंने आपको पहले भी करवा रखे हैं। आप जाइए प्लेलिस्ट पे, वहाँ पे आपको दिशा एंड दूरी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन मिलेंगे, 2 से 3 वीडियो उसमें अपलोड की गई हैं। उसमें मैंने ये मेथड आपको सिखाया हुआ है कि कैसे जो है आप इसी में इन क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इस क्वेश्चन पेपर से आपको जरूर कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा, क्योंकि यहाँ पे देखिएगा इन क्वेश्चन पेपरों को, इन क्वेश्चन पेपरों को जो है यहाँ पे अपलोड करने का या आपको देने का एक ही मोटिव है कि एग्जाम नियर बाई है और आपको कुछ ना कुछ इनसे सीखने को मिले। छोटी मोटी जो दिक्कतें हो रही हैं, प्रॉब्लम्स हो रही हैं, आप उनको रिमूव करने की कोशिश कीजिएगा सो that कि आप अपने एग्जाम को ईजिली क्रैक कर पाएँ, ठीक है। इसी टाइप से आगे भी कांस्टेबल की कुछ वीडियोज़ अभी आएंगी और जो भी आपके डाउट्स हैं बाकी आप कमेंट बॉक्स वगैरह में कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हम एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.